Welcome back. Finally Nokia ने इंडियन मार्केट में अपने 2021 के नए स्मार्ट टीवीज को लॉन्च कर दिया है और यहाँ पर कोई एक स्मार्ट टीवी लॉन्च नहीं हुई है, काफ़ी सारे नए टीवीज यहाँ पर नोकिया ने इस साल लॉन्च किए हैं, जिसमें से कुछ 4K टीवीज हैं, कुछ QLED टीवीज हैं और इसके अलावा कुछ और अदर टीवीज भी हैं। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम इन्हीं नए टीवीज के बारे में सारी डिटेल्स जानेंगे, जानेंगे कि नोकिया इस साल अपने टीवीज में आपको क्या कुछ नया दे रहा है, क्या आपको टीवीज बाय करने चाहिए या फिर नहीं। इसी के साथ मैं अपना पर्सनल ओपिनियन भी आपके साथ शेयर करूंगा और इसी के साथ सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जो टीवीज ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं उनके कंपैरिजन में नोकिया की ये नए टीवीज कैसे निकल कर आते हैं। तो इन टीवीज के बारे में हम सब कुछ डिटेल में जानेंगे और मैं आपके कुछ पॉसिबल क्वेश्चंस का भी आंसर इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इसी के साथ जैसे आप सभी को पता है, जल्द ही अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की सेल शुरू होने वाली है, जहां पर आपको काफी तगड़े डिस्काउंट्स मिलने वाले हैं स्मार्ट टीवीज पर और मेरे हिसाब से ये बेस्ट टाइम है टीवीज बाय करने का। इसी के साथ ये ऑब्वियस ही बात है, जब भी हमें एक साथ काफी सारे डील्स एंड ऑफर्स देखने मिलते हैं तो कंफ्यूजन भी क्रिएट हो जाती है कि कौन सा प्रोडक्ट बाय करना चाहिए और कौन सा नहीं करना चाहिए। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आप सभी के लिए इस पूरे फेस्टिव सीजन इंस्टाग्राम पर अवेलेबल रहूंगा। आप डायरेक्टली मुझसे वन टू वन चैट कर सकते हैं और फिर हम मिलकर डिसाइड करेंगे कि आपके लिए आपके बजट और रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कौन सा प्रोडक्ट इस सेल के दौरान सही रहेगा, because हर किसी की रिक्वायरमेंट और बजट जो है अलग-अलग होती है और एक वीडियो में सबके लिए रिकमेंडेशन देना ये थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इसलिए यहाँ पर मैं आप सभी को इंडिविजुअल लेवल पर हेल्प करना चाहता हूँ। एंड इंस्टाग्राम के जो आईडी है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप जाकर वहाँ पर मुझे कॉन्टैक्ट कीजिए, मैं डेफिनेटली आप सभी की हेल्प ज़रूर करूँगा। चलिए अब यहाँ पर हम वीडियो को फाइनली शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सबसे पहले नोकिया की एंड मोटोरोला की भी बात कर लेता हूँ because, uh, 29 को मोटोरोला की टीवीज भी लॉन्च होने वाली हैं। सबसे पहली बात जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी है अगर आप नोकिया या फिर मोटोरोला की स्मार्ट टीवीज लेने जा रहे हैं, देखिए इन दोनों ही ब्रांड्स ने 2019 में फ्लिपकार्ट के साथ में पार्टनरशिप करी थी और इस पार्टनरशिप के तहत इनके जो मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस हैं यानी नोकिया, मोटोरोला टीवीज और जितने भी होम अप्लायंसेस आते हैं नोकिया एंड मोटोरोला के नाम से, इनका जो मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस है वो फ्लिपकार्ट को दिया गया है और फ्लिपकार्ट जो है वो इनके बिहाफ पर प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर कराता है, प्रोडक्ट को सेल करता है और आफ्टर सेल सर्विस भी यहाँ पर आपको फ्लिपकार्ट के थ्रू ही देखने मिलती है। तो टेक्निकली यहाँ पर आपको सिर्फ ब्रांड नेम जो है नोकिया एंड मोटोरोला का मिलता है, लेकिन इसका ऐसा बिल्कुल मतलब नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ, अ, ब्रांड चिपका कर आपको जो है, अ, लूटा जा रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बड़े-बड़े ब्रांड्स अगर किसी कंपनी को अपना मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस देते हैं तो वहाँ पर क्वालिटी भी देखी, देखी जाती है। तो ऐसा नहीं है कि टीवी की क्वालिटी अच्छी नहीं है और ऐसे ही आपको प्रोडक्ट बेचा जा रहा है, लेकिन ये आपके लिए जानना ज़रूरी था, इसलिए मैंने पहले ही मेंशन कर दिया है कि आपको जो आफ्टर सेल सर्विस वगैरह मिलेगी वो फ्लिपकार्ट के थ्रू मिलने वाली है, जो कि टायर वन टायर टू सिटीज़ में काफ़ी अच्छी है। दूर दराज के इलाकों में रहते हैं तो नोकिया एंड मोटोरोला मत बाय कीजिए बिकॉज सर्विस आपको वहाँ पर अच्छी नहीं मिलती है, वो मतलब राम भरोसे होता है। वेल, चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं नोकिया स्मार्ट टीवीज़ की। तो देखिए नोकिया ने 2019 में फ्लिपकार्ट के साथ मिलकर अपनी पहली टीवी इंडियन मार्केट में लॉन्च करी थी, जो कि टीवी स्पेसिफिकेशन वाइज काफ़ी अच्छी थी, लेकिन टीवी में काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स देखने मिल रहे थे यूजर्स को, स्पेशली डिस्प्ले ब्लीडिंग वाली प्रॉब्लम काफ़ी सारे लोगों को आ रही थी। लेकिन फिर 2020 में जब नोकिया ने अपने नए टीवीज लॉन्च करे, उनमें ये वाली प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं थी और काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट भी हमें टीवीज़ में देखने मिली। इनफैक्ट नोकिया की 2020 वाले जो टीवी है वो अभी भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है और मेरे रिकमेंडेड लिस्ट में नंबर टू पर है वो टीवी बजट सेक्शन में। काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी, काफ़ी अच्छी ऑडियो क्वालिटी आपको नोकिया के 2020 वाले मॉडल में देखने मिल जाती है। और अब यहाँ पर नोकिया ने अपने 2021 वाले सीरीज़ को लॉन्च कर दिया है और यहाँ पर टोटल आपको तीन स्मार्ट टीवी सीरीज देखने मिलते हैं, जिनमें से दो completely new smart TV series हैं और एक जो है वो रीलॉन्च किया गया है। सबके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहली सीरीज जो कि आपको देखने मिलने वाली है, मैंने मॉडल नंबर नोट किया है, पहली सीरीज का मॉडल नंबर है T52X। ये normal 4K smart TV series है। यहाँ पर आपको दो वेरिएंट्स मिलने वाले हैं, 50-inch और 55-inch के स्क्रीन साइज के साथ। बात कर लेते हैं यहाँ पर इनके लुक्स एंड डिजाइन की। तो टीवी का जो लुक है वो काफ़ी अच्छा है, बेजल्स काफ़ी ज़्यादा थिन देखने मिलते हैं, यहाँ पर मेटलिक स्टैंड दिया गया है। ओवरऑल जो टीवी का लुक है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। नीचे बॉटम में आपको एक साउंड बार टाइप अटैच्ड मिल जाता है। अब एग्जैक्टली वो साउंड बार है या फिर डिज़ाइन के लिए दिया गया है, तो ये जब हम टीवी को यूज़ करेंगे या फिर टीवी को सामने से रिव्यू करेंगे तभी हम बता सकते हैं। लेकिन टीवी का जो लुक है वो काफ़ी अच्छा निकल कर आता है। बात कर लेते हैं यहाँ पर हम स्पेसिफिकेशंस की। तो ये जो टीवी है ये 8 बिट प्लस एफआरसी पैनल के साथ आती है। 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है। टीवी में वीए पैनल लगाया गया है विद डीलेड बैकलाइटिंग और यहाँ पर जो 50-inch वाला वेरिएंट है इसकी ब्राइटनेस जो है 370 निट्स है और जो 55-inch वाला वेरिएंट है उसकी ब्राइटनेस 400 निट्स है। टीवी में आपको 5000:1 का स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो देखने मिल जाता है। यहाँ पर अगर बात करी जाए टीवी की ब्राइटनेस की, तो यहाँ पर आपको इस सेगमेंट में एक डिसेंट ब्राइटनेस यहाँ पर देखने मिल जा रही है जो कि है 400 निट्स की। अब मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि काफ़ी ज़्यादा ब्राइटनेस है इस टीवी में, लेकिन इस प्राइस रेंज में, इस सेगमेंट में जो बाकी अदर ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल हैं, लाइक मैं बात कर लूँ मी टीवी की या फिर वन प्लस टीवी की, तो उनमें हमें हार्डली 300 निट्स, 280 निट्स की ब्राइटनेस देखने मिलती है। तो उनके कंपैरिजन में 400 निट्स जो है वो काफ़ी डिसेंट है और इतनी ब्राइटनेस में आपको जो एचडीआर वगैरह है वो थोड़ा सा बेहतर देखने मिलता है अगर हम उनसे कंपेयर करें। लेकिन यहाँ पर अगर 500 प्लस निट्स की ब्राइटनेस होती तो काफ़ी अच्छा होता, आपको एचडीआर परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर मिलती थी। लेकिन स्टिल कहाँ पे जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। एंड नोकिया के पुराने टीवी को मैंने यूज़ करा है, उसमें भी पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी। एंड मेरे एक्सपीरियंस से मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पर भी आपको पिक्चर क्वालिटी अच्छी मिलने वाली है। कॉन्ट्रास्ट रेशो काफ़ी अच्छा है, तो ब्लैक कलर्स काफ़ी ज़्यादा डीप देखने मिलेंगे। इसी के साथ टीवी में आपको एम ई एम सी का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है और डॉल्बी विजन का सपोर्ट भी टीवी में दिया गया है अलॉन्ग विद HDR10।
तो ये है टीवी के डिटेल स्पेसिफिकेशन डिस्प्ले को लेकर, और इसके हिसाब से लग रहा है कि टीवी में आपको पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने मिलेगी एज कंपेयर टू बाकी अदर ऑप्शंस जो कि हमें इस सेगमेंट में देखने मिल रहे हैं। साउंड डिपार्टमेंट की बात करी जाए तो इन टीवीज़ में आपको, सभी टीवीज़ में आपको 60 वॉट के स्पीकर्स दिए गए हैं, JBL power speakers यहाँ पर लगाए गए हैं और यहाँ पर आपको डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट दिया गया है। अब JBL speaker वाले टीवीज़ को मैंने खुद यूज़ करा है, इस टीवी को यूज़ नहीं किया है, लेकिन जो हाईसेंस की टीवी है जिसमें हमें JBL power speakers देखने मिल जाते हैं, व्यू की टीवी है जिसमें JBL के स्पीकर्स देखने मिलते हैं, उन टीवीज़ को मैंने खुद पर्सनली यूज़ करा है। और एंड JBL powered speakers की अच्छी बात यह होती है कि ज़्यादा हाई वॉल्यूम पर भी डिस्टॉर्शन आपको नहीं देखने मिलता है और जो फ्रीक्वेंसीज है वो काफ़ी अच्छी तरीके से सुनाई देती हैं, चाहे वो बेस फ्रीक्वेंसीज हो, हायर ट्रेबल हो या फिर मिडल फ्रीक्वेंसीज हो। तो यहाँ पर स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलेगी। हालांकि बिना टीवी को यूज़ करे या फिर बिना अपने कानों से सुने ये बताना मुश्किल है कि ऑडियो कितनी अच्छी होगी, लेकिन JBL के स्पीकर्स हैं तो ऑडियो से I think आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और मीडियम साइज के रूम के लिए इनफ होगा, आपको शायद से साउंड बार की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो ये है डिस्प्ले एंड ऑडियो के बारे में स्पेसिफिकेशन। बात करते हैं सॉफ्टवेयर की, तो इन सभी टीवीज़ में नोकिया ने जितने भी टीवीज़ इस साल लॉन्च करे हैं सभी टीवीज़ में आपको directly Android TV 11 out of the box देखने मिलता है। काफ़ी अच्छी बात है, एंड्रॉइड वाले सारे फीचर्स मिल जाते हैं, फिर वो चाहे गूगल असिस्टेंट हो, क्रोमकास्ट हो या फिर बाकी सारे पॉपुलर OTT platforms हो। यहाँ पर आपको फार फील्ड वॉइस रिकॉग्नाइजेशन सिस्टम नहीं मिलता है, रिमोट के अंदर आपको जो है वॉइस असिस्टेंट का बटन मिल जाएगा, आप उसे कमांड दे सकते हैं। इसके अलावा इन टीवीज में आपको real take quad core processor देखने मिल जाता है जो कि रन करता है 1.1 गीगाहर्ट्ज के क्लॉक स्पीड पर, जो कि मेरे हिसाब से एक डिसेंट प्रोसेसर है, आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी। और यहाँ पर जीपीयू आपको माली जी थर्टी वन देखने मिलता है, तो यहाँ पर इंप्रूवमेंट करी गई है जीपीयू में। ग्राफिक्स यहाँ पर आपको काफी अच्छे मिलने वाले हैं। टू जीबी की रैम है, सिक्सटीन जीबी की इंटरनल स्टोरेज है, डुअल बैंड वाईफाई ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट, तीन एचडीएमआई पोर्ट और दो यूएसबी पोर्ट आपको नोकिया के इन टीवीज में मिल जाते हैं, अलॉन्ग विद बाकी सारे रिक्वायर्ड एसेंशियल पोर्ट्स। तो ये है नोकिया के नए टीवीज के बारे में डिटेल स्पेसिफिकेशन। ये जो स्पेक्स है वो नोकिया T52X के थे, जहां पर आपको दो वेरिएंट्स देखने मिलते हैं, 55 इंच और 50 इंच के स्क्रीन साइज के साथ। प्राइसिंग की अगर बात कर ली जाए तो फिलहाल यहां पर जो 55 इंच वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग फ्लिपकार्ट पर इस समय पचास हज़ार रुपये रखी गई है और जो 50 इंच वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग यहाँ पर इस समय फ्लिपकार्ट के ऊपर फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर हम अगले सीरीज़ की, जो कि है T5Q series. जी हाँ, QLED series. तो यहाँ पर नोकिया ने QLED smart TVs भी लॉन्च करे हैं और यहाँ पर जो नॉन फोर के सीरीज़ है और जो QLED series है दोनों में आपको सेम वेरिएंट्स मिलते हैं, 50 इंच के और 55 इंच के, और दोनों ही टीवीज़ यानी QLED TVs और नॉन QLED TVs के जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो एग्जैक्टली सेम है। इवन डिज़ाइन एंड लुक सब कुछ आपको सेम देखने मिलता है, बस जो डिफरेंस है वो है क्वांटम डॉट फिल्टर का। यानी कि यहाँ पर जो है ब्राइटनेस वगैरह आपको दोनों ही टीवीज़ में सेम देखने मिलती है। जो क्यूलेड टीवीज़ है वहाँ पर भी आपको फोर हंड्रेड की brightness, five thousand one का static contrast ratio, V A panel, वही सिक्सटी वॉट के स्पीकर, सेम प्रोसेसर, सब कुछ सेम देखने मिलता है। बस आपको जो है क्यूलेड टीवीज़ में क्यूलेड यानी क्वांटम डॉट फिल्टर देखने मिलता है, बाकी कोई भी डिफरेंस नहीं है। बात कर लेते हैं क्यूलेड टीवीज़ के प्राइसिंग की, यानी T5Q सीरीज़ की प्राइसिंग की। तो यहाँ पर जो 50-inch वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग पचास हज़ार रुपये रखी गई है और जो 55-inch वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग यहाँ पर फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है, जो कि मेरे हिसाब से क्यूलेड टीवीज़ के लिए काफ़ी अच्छी और कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग यहाँ पर इन्होंने रखी है। अब यहाँ पर आप सभी का एक सवाल आएगा कि जब यहाँ पर नॉर्मल टीवीज़ में और जो क्यूलेड टीवीज़ हैं उनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है सिवाय क्वांटम डॉट फिल्टर के, तो क्या हमें एक्चुअल में पिक्चर क्वालिटी में डिफरेंस देखने मिलेगा या फिर नहीं? बिकॉज कॉन्ट्रास्ट रेशो, ब्राइटनेस वगैरह तो सब कुछ सेम ही है, सिर्फ जो है क्यूलेड का ही फर्क है। येस, आपको डिफरेंस देखने मिलेगा पिक्चर क्वालिटी में, बिकॉज क्यूलेड यानी क्वांटम डॉट फिल्टर होने का फ़ायदा ये होता है कि आपको डिफरेंट शेड्स ऑफ कलर्स देखने मिलते हैं। तो जो क्यूलेड टीवीज़ है उनमें आपको hundred and two percent N T S C colour gamut देखने मिलता है और आप दोनों ही टीवीज़ को अगर आमने सामने रख के कंपेयर करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो पिक्चर क्वालिटी है वो यहाँ पर क्यूलेड टीवीज़ में अच्छी है और आप जो है उस टीवी की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे। तो विविंग कंफर्ट भी आपको मिलता है, बाकी जो कलर्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं क्यूलेड पैनल में, लेकिन ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज नहीं मिलने वाला है बिकॉज ब्राइटनेस एंड बाकी सारी चीज़ें तो सेम ही हैं। तो प्राइसिंग तो मैंने आपको बता दी है, बाकी कौन सा लेना है वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। आप पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करोगे तो आपको सेम साइज़ में क्यूलेड पैनल मिल जाएगा और पाँच हज़ार रुपये सेव करोगे तो आपको जो है नॉर्मल पैनल भी मिल जाएगा। दोनों ही अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई भी ले लो, आपको पिक्चर क्वालिटी अच्छी मिलेगी। जितना मैंने टीवीज़ को यूज़ करा है, नोकिया टीवीज़ को यूज़ करा है, उसके बेसिस में यहाँ पर मैं इतना बोल सकता हूँ। तो ये दो स्मार्ट टीवी सीरीज हमें नोकिया की तरफ से इस साल न्यू देखने मिलते हैं। आपको याद होगा कि मैंने आपको कहा था कि टोटल तीन स्मार्ट टीवी सीरीज हैं, जिनमें से दो ये कंप्लीटली न्यू है जिनके बारे में हमने डिटेल में बात करी। अब जो थर्ड स्मार्ट टीवी सीरीज है जिसको रीलॉन्च किया गया है उसके बारे में जानते हैं और उस सीरीज का नाम है नोकिया T8P सीरीज, जो कि बेसिकली नोकिया 2020 का ही अपग्रेडेड वर्जन है। बेसिकली नोकिया 2020 जो मॉडल है उसको ही यहाँ पर इन्होंने कंप्लीटली अपग्रेड किया है और इस साल यहाँ पर इन्होंने फिर से रीलॉन्च किया है। आपको याद होगा कुछ ऐसा ही सीन जो है वो लास्ट ईयर हुआ था मोटोरोला के साथ में। जैसा आप सभी को पता है मोटोरोला एंड नोकिया दोनों ने फ्लिपकार्ट के साथ में पार्टनरशिप करी है, तो अल्टीमेटली सब कुछ यहाँ पर फ्लिपकार्ट ही हैंडल करता है। तो लास्ट ईयर जब मोटोरोला ने अपने 2020 के नए टीवीज मार्केट में इंट्रोड्यूस करे थे तो उसी साथ साइड में मोटोरोला ने अपने 2019 वाले टीवीज को कंप्लीटली अपग्रेड करके फिर से रिलॉन्च किया था, जो कि इस समय काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और उस टीवी का नाम है मोटोरोला ZX Pro। जी हाँ, मोटोरोला ZX Pro जो है वो 2019 वाले मोटोरोला ZX का अपग्रेडेड वर्जन है। तो सेम यहाँ पर अब आपको नोकिया के केस में भी देखने मिलने वाला है। तो जो नोकिया की 2020 वाली टीवी है उसको यहाँ पर अपग्रेड किया गया। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा डिटेल में बता रहा हूँ ताकि आपको हिस्ट्री भी पता चले। वेल, बात करते हैं क्या कुछ यहाँ पर देखने मिलने वाला है। तो डिजाइन एंड लुक तो आपको सेम देखने मिलेगा, ऐसा लगा कि ये नोकिया की पुरानी टीवी ही है, लेकिन इंटरनल्स यहाँ पर चेंज करे गए हैं। टीवी की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको वीए पैनल मिलता है, eight bit plus F R C panel दिया गया है, डिलीट बैकलाइटिंग मिल जाती है। जो 43 इंच वाला वेरिएंट है यहाँ पर, यहाँ पर आपको पांच वेरिएंट्स मिलते हैं, 43 इंच, 50 इंच, 55 इंच और 65 इंच। आई थिंक ये चार होता है, सॉरी <laughs> चार वेरिएंट्स है। तो यहाँ पर आपको वीए पैनल मिलता है विद डीलिट बैकलाइटिंग। ब्राइटनेस की बात कर लेते हैं तो जो 43 इंच वाला वेरिएंट है उसकी ब्राइटनेस यहाँ पर 320 निट्स है, और जो 50 इंच वाला है, 55 इंच वाला है, उन दोनों में आपको 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, और जो 65 इंच वाला वेरिएंट है उसमें आपको 450 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है। तीनों टीवीज में आपको five thousand is to one का स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो देखने मिल जाता है। डॉल्बी विजन का सपोर्ट आपको इस बार दिया गया है। जी हाँ, जो 2020 वाला वेरिएंट था उसमें डॉल्बी विजन का सपोर्ट नहीं मिलता था और ना ही एम ई एम सी का सपोर्ट मिलता था, तो यहाँ पर उन सब चीज़ों को इंप्रूव किया गया है। तो इस साल के नए टीवीज में आपको डॉल्बी विजन और एम ई एम सी का भी सपोर्ट दिया गया है विथ माइक्रो डिमिंग सपोर्ट। इसके अलावा एच डी आर टेन तो आपको मिलता ही है। तो ये सारी हो गई डिस्प्ले स्पेसिफिकेशन। ऑडियो की बात करें तो इस सीरीज में आपको ऑन क्यू पावर्ड स्पीकर्स मिलते हैं 48 वॉट के, और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट इस बार आपको दिया गया है। तो लास्ट ईयर के मुकाबले यहाँ पर एम ई एम सी आपको मिलता है, डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस यहाँ पर आपको अपग्रेड करके दिया गया है। एंड बाकी अगर स्पीकर की बात करी जाए तो ऑन क्यू पावर्ड स्पीकर्स हैं। पर्सनली मैंने खुद ऑन क्यू स्पीकर्स को यूज़ करा है, नोकिया टीवी को ही यूज़ करा है। काफ़ी अच्छी और डिसेंट ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। जैसे आपको JBL के स्पीकर की क्वालिटी मिलती है, वैसे ही आपको ऑन क्यू पावर स्पीकर्स की भी क्वालिटी मिलती है। तो यहाँ पर आपको 48 वॉट के स्पीकर्स मिलने वाले हैं सभी वेरिएंट्स में। इसके अलावा टीवी में लास्ट ईयर हमें एंड्रॉइड 9 देखने मिल रहा था, लेकिन इस बार सभी टीवीज में आपको एंड्रॉइड टीवी 11 देखने मिल रहा है, लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम, सारे एंड्रॉइड वाले फीचर्स, और यहाँ पर भी आपको वही सेम प्रोसेसर, वही सेम जीपीयू देखने मिलता है जो कि नोकिया के बाकी सारे टीवीज में देखने मिलता है, जो कि QLED टीवीज हो गए और बाकी जो मैंने आपको बताया उन सब का जो हार्डवेयर है सब कुछ सेम ही है। तो यहाँ पर भी आपको two G B RAM, sixteen G B internal storage, dual band WiFi जो कि लास्ट ईयर नहीं देखने मिल रहा था, तो डुअल बैंड वाईफाई भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है। बाकी तीन एच डी एम आई पोर्ट, दो यू एस बी पोर्ट आपको इस बार देखने मिल जाते हैं। तो यहाँ पर अगर देखा जाए जो नोकिया की T8P smart TV series है, इसमें काफ़ी कुछ अपग्रेड किया गया है। जैसे जैसे कि मैं आपको बताया कि जो नोकिया की 2020 वाली टीवी है वो मेरे लिस्ट में नंबर 2 पर आती है, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि ये टीवी शायद से मेरे लिस्ट में नंबर 1 पर आ सकेगी, बिकॉज यहाँ पर जो कमियां हैं पुराने वाले वेरिएंट के वो यहाँ पर अपग्रेड करे गए हैं। अब यहाँ पर इनकी प्राइसिंग कितनी है इसके बारे में अभी बताना मुश्किल है, बिकॉज फ्लिपकार्ट पर ये टीवीज अभी अभी लिस्ट हुए हैं और फ्लिपकार्ट वाले इतने आलसी है वो जल्दी प्राइसिंग अपडेट भी नहीं करते। तो फिलहाल इन टीवीज की प्राइसिंग फ्लिपकार्ट पर मेंशन जो है वो मैं आपको बताता हूँ, जो कि एक्चुअल प्राइसिंग बिल्कुल नहीं है, काफ़ी ज़्यादा हाई प्राइस है।
तो यहाँ पर 43 इंच वाले वेरिएंट जो है इसका उसकी प्राइसिंग 45,000 रुपीज़ रखी गई है। जो 50 इंच वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग 55,000 रुपीज़ रखी गई है। 55 इंच वाला जो वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग 60,000 रुपीज़ रखी गई है और 65 इंच वाले वेरिएंट की प्राइसिंग 80,000 रुपीज़ रखी गई है। टेंशन मत लीजिए, ये एक्चुअल प्राइसिंग नहीं है। प्राइसिंग जो है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा, आप एक बार चेक कर लेना। तो ये तीन कंप्लीट नए टीवीज आपको यहाँ पर नोकिया की तरफ से देखने मिलने वाले हैं। अब कल के दिन यानी 29 सितंबर को मोटोरोला भी अपने नए टीवीज को लॉन्च करने वाला है। वेल, बात कर लेते हैं मेरे ओपिनियन की कि मेरे हिसाब से ये नोकिया के टीवीज कैसे हैं। सबसे पहले बात करते हैं नोकिया T52X की, यानी जो नए 4K TVs launch करे गए हैं 50 और 55 इंच के स्क्रीन साइज में, उनके बारे में। देखिए, टीवीज़ तो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन प्राइसिंग मेरे हिसाब से थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है उनकी। लाइक 50 इंच वाला वेरिएंट आपको 45 का मिल रहा है और 55 इंच वाला आपको पचास हज़ार रुपये का मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से अगर प्राइसिंग 50 इंच वाले वेरिएंट की अगर 42 43 होती तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन होता। इसके अलावा जो 55 इंच वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग अगर 47 48 होता तो काफ़ी अच्छा होता, लेकिन फिलहाल इनकी प्राइसिंग जो है वो थोड़ी ज़्यादा रखी गई है। लेकिन इसके अलावा बात करी जाए क्यूलेड टीवीज़ की, तो क्यूलेड टीवीज़ मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं, काफ़ी अच्छी और कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग पर टीवी को लॉन्च किया गया है। जनरली इस प्राइस पॉइंट में आपको बाकी अच्छे क्यूलेड टीवीज़ नहीं देखने मिलते हैं। कुछ गिने चुने ऑप्शंस हैं like T C L I Falcon है, बट वहाँ पर ब्राइटनेस वगैरह आपको काफ़ी कम देखने मिलती है, 200 निट्स 300 निट्स की ब्राइटनेस देखने मिलती है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो नोकिया काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आता है। तो यहाँ पर अगर आपका बजट 50 या फिर पचपन हज़ार रुपये का है और आप एक क्यूलेड टीवी लेना चाहते हो तो उस केस में डेफिनेटली आप नोकिया के क्यूलेड टीवी को कंसिडर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा बात करते हैं जो रीब्रांडेड सॉरी रीलॉन्च किए गए हैं नए टीवीज नोकिया T8P की और Nokia T52X की, इनके बीच में कंफ्यूजन होने वाला है बिकॉज दोनों ही 4K TVs हैं और पूरा हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर तो पूरा ही सेम है, डिस्प्ले स्पेसिफिकेशन भी सेम है। जो डिफरेंस आपको देखने मिलता है वो है बस ऑडियो का, यानी जो 4K variant है 2021 के एक्चुअल वाले, उसमें आपको JBL powered speakers मिलते हैं, 60 वॉट की आउटपुट मिलती है, और बाकी जो पुराने वाले को रिलॉन्च किया गया है अपग्रेड करके उसमें आपको 40 वॉट 48 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं ऑन क्यू पावर्ड स्पीकर्स के साथ। बाकी डिज़ाइन और लुक में थोड़ा सा चेंज है, इसके अलावा कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अब मुझे जो रीब्रांडेड सॉरी जो रीलॉन्च करे गए हैं वेरिएंट्स T8P, उनकी प्राइसिंग तो पता नहीं है, लेकिन जब आपके पास प्राइसिंग सामने आ जाए तो आप देख लेना दोनों में से कौन सा सस्ता है और जो आपके बजट में फिट हो आप उसे बाय कर सकते हैं। मेरे हिसाब से बस वही 20 वॉट का ही फ़र्क होने वाला है, बाकी एक्चुअल कोई डिफरेंस नहीं देखने मिलेगा सिवाय लुक्स एंड डिज़ाइन के। तो वो दोनों ऑलमोस्ट सेम ही है, जो आपको सस्ता मिलेगा आप वो बाय कर सकते हैं। क्यूलेड टीवीज भी काफ़ी अच्छे निकल कर आते हैं, आप उसे भी कंसिडर कर सकते हैं। अब चलिए यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कंपटीशन की कि मार्केट में जो ऑलरेडी टीवीज अवेलेबल हैं उनके हिसाब से ये नए टीवीज कैसे निकल कर आते हैं। तो सबसे पहला सवाल आएगा कि हाईसेंस टोर्नाडो के कंपैरिजन में कैसे हैं। देखिए हाईसेंस टोर्नाडो की मैं बात करूँ तो वहाँ पर भी आपको 400 निट्स की ब्राइटनेस वगैरह देखने मिल जाती है। हाईसेंस टोर्नाडो का एक प्लस पॉइंट ये है कि वहाँ पर आपको 102 वॉट के JBL powered speakers देखने मिलते हैं।
एंड वहाँ पर जो हार्डवेयर वगैरह है वो थोड़ा सा पुराना है, एंड्रॉयड 9 देखने मिलता है। तो मेरे हिसाब से अगर आपको 102 वॉट ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं लग रहा है तो देन उस केस में आप नोकिया कंसिडर कर सकते हैं, बिकॉज अगर हम हाईसेंस की बात करें तो वहाँ पर आपको पिक्चर और साउंड जो है वो अच्छा देखने मिलता है, लेकिन नोकिया टीवीज़ में वो दोनों ही अच्छे मिलते हैं, साथ ही साथ आपको हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर भी काफ़ी अच्छा मिलता है। तो मेरे हिसाब से हाईसेंस टोर्नाडो का एक अच्छा अल्टरनेटिव यहाँ पर नोकिया हो सकता है। एंड इसके अलावा कंपेयर किया जाए वन प्लस या फिर एम आई टी वी के साथ में, तो उनके साथ में कोई कंपैरिजन नहीं है, बिकॉज वन प्लस की टीवीज़ को मैंने खुद यूज़ करा है, टू एटी निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, कहाँ टू एटी निट्स और कहाँ फोर हंड्रेड निट्स, तो कोई कंपैरिजन नहीं है। मी टीवी की बात करूँ, मी टीवी फाइव एक्स एक डिसेंट ऑप्शन है, लेकिन आ, उसके कंपैरिजन में, पिक्चर क्वालिटी के कंपैरिजन में नोकिया ही बेहतर होगा, बिकॉज नोकिया टीवीज़ को मैंने खुद पर्सनली यूज़ करा है, काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी, काफ़ी अच्छी एच डी आर परफॉर्मेंस देखने मिल जाती है जो कि मी टीवी में नहीं मिलती है। हालांकि अगर आप दूर दराज के इलाकों में रहते हैं तो उस केस में नोकिया एंड मोटोरोला की सर्विस उतनी अच्छी नहीं है, देन आप मी वगैरह कंसिडर कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये कुछ अवेलेबल, ऑलरेडी अवेलेबल ऑप्शंस हैं जिनके साथ मैंने कंपैरिजन कर दिया है। तो आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। इसी के साथ अगर आप कंफ्यूज हो चुके हो, मुझे पता है कंफ्यूजन बहुत होने वाली है यहाँ पर, तो सिंपली आप मुझे अपना बजट बताइए, आपकी रिक्वायरमेंट बताइए और इंस्टाग्राम पर आ जाइए, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि आपके लिए कौन सा टीवी बेस्ट निकल कर आ सकता है। इन सभी टीवीज़ की जो बाइंग लिंक्स हैं वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आई होप ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।